हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
मसी कागद छुयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ। मसी मतलब स्याही, कागद मतलब कागज नहीं छुआ, कलम कभी हाथ में नहीं गई। यह बात वो व्यक्ति बोल रहा है जो जब आडंबर पे चोट करता है तो कहता है, मूड मुड़ाए हरि मिले तो मैं लेव मुड़ाए, बार बार के मूडते भीड़ न बैकुंठ जाए, या कांकर पाथर जोर के मस्जिद लियो बनाए, ताचड़ मुल्ला बाग दे क्या बहरा हुआ खुद आए। वो व्यक्ति जो कागज न छूने का दावा करता है, खुद को अनपढ़ होने का दावा करता है, अगर वो समाज को अपनी भाषा के द्वारा, अपने काव्य के द्वारा, अपने दोहों के द्वारा धार्मिक आडंबर के प्रति सचेत होने को कहता है, अंधविश्वासों से दूर होने के लिए कहता है और दिखावटी लोगों को आईना दिखाता है, निश्चित तौर पे उस अल्हड़ फक्कर फकीर यानी कि कबीर के बारे में हमें जरूर जानना चाहिए। बात की जाए हिंदी साहित्य की, तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास आप देखेंगे तो आदिकाल के बाद दूसरे नंबर पे हम पढ़ते हैं भक्ति काल, और भक्ति काल में जो निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा है, जिसे हम संत शाखा भी कहते हैं, उस शाखा के जो अद्वितीय प्रवीण कवि हैं वे हैं कबीर। तो आज के इस वीडियो में हम कबीर को पढ़ेंगे, समझेंगे उनकी वाणी को, समझेंगे उनकी बातों को, देखेंगे उनके व्यंगों का तीव्रता और हम समझेंगे कि क्यों वो व्यक्ति समाज के सामने आईना लेके खड़ा था। ठीक है, तो बात की जाए अगर कबीर की, उससे पहले मैं बता दूं कि StudyIQ में इकतीस मई से इकतीस मई से इकतीस मई से हमारे नए बैचेस शुरू हैं। ठीक है, इकतीस मई से हिंदी साहित्य के नए बैचेस शुरू हैं। ऑलरेडी सात बैचेस चल रहे हैं, लेकिन ये नया बैच है, पुराने बैचेस सारे ओवर हुए। नया बैच जो हमारा है इकतीस मई से शुरू हो रहा है, आपको डिले नहीं करना है। और एक बात मैं बताता चलूं कि हमेशा से हमने कोशिश की कि हमारे जो छात्र हैं वे अपने ऑप्शनल यानी कि वैकल्पिक विषय यानी कि हिंदी साहित्य में एटलीस्ट कम से कम 300 प्लस मार्क लेके आए। और बात की जाए अगर 300 प्लस मार्क्स की, तो हिंदी साहित्य बहुत सहज, सरल और छोटा विषय है। अगर आप तार्किक तरीके से यानी कि स्मार्ट तरीके से अगर पढ़ाई करेंगे तो बहुत ज्यादा समय नहीं लगने वाला। लेकिन जो बात इसके लिए सबसे स्पेशल है वो ये कि क्लास में क्या-क्या चीजें रहेंगी। देखिए, जो कक्षा में जो बोर्ड पे लिखा जाता है, जो भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन होता है, जो भी नोट्स होती है, वो तो आपको मिलती ही है। इसके अलावा हैंड रिटन नोट्स पूरे सिलेबस की जैसे जैसे मैं पढ़ाता जाऊंगा योग्य कंटेंट राइटर्स के द्वारा मिलेगा। साथ में हर सेक्शन के खत्म होने के बाद उनके डिटेल्ड क्रक्स बहुत ही अच्छे तरीके से लिखे हुए वो आपको मिलेंगे। साथ में हर सेक्शन के खत्म होने के बाद पीवाईक्यू यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, विगत वर्षों के प्रश्नों का डिस्कशन होगा, उत्तर भी लिखाए जाएंगे, आपसे उत्तर करवाए भी जाएंगे और आपके उत्तरों में वर्तनी से लेकर वाक्य तक सभी अशुद्धियों का ध्यान रखा जाएगा। नंबर एक। नंबर दो, हर सेक्शन के खत्म होने के बाद आपकी टेस्ट सीरीज भी होगी और आठ सेक्शनल टेस्ट और चार फुल लेंथ टेस्ट होंगे। साथ ही वन टू वन मेंटोरिंग भी होगी, जहां पे मैं आपको क्लास दर क्लास, महीने दर महीने और सेक्शन दर सेक्शन आपको हिंदी साहित्य के प्रति या उसकी दिशा में प्रवीण करता जाऊंगा। और कोशिश ये रहेगी कि हिंदी साहित्य से जुड़ी कोई भी गलतियां अगर आपके लेखन में हो रही हों या दिमाग में किसी प्रकार की शंकाएं आ रही हों तो उनको दूर किया जा सके। तो ये 31 मई से ये कोर्स शुरू हो रहा है। विकास लाइव कोड का प्रयोग करेंगे तो मात्र पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे में ये कोर्स आपको मिलेगा, ठीक है। तो मैक्सिमम छूट के लिए विकास लाइव कोड का प्रयोग जरूर करें, ठीक है। बात की जाए अगर तो आज मेरे पीछे देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है दंभी समाज का आईना अल्हड़ फक्कड़ कबीर। कबीर के बारे में आज हमको बात करनी है। देखिए, जब बात की जाती है कबीर की, ठीक है, जब बात की जाती है कबीर की तो उनके जन्म से रिलेटेड बहुत सारी किंवदंतियां हैं। एक किंवदंती है कि वो यहां पे लिखा हुआ है लहरतारा जगह, वहां पे वे एक आ, कमल के ऊपर पैदा हुए थे। एक किंवदंती है कि एक ब्राह्मणी के वो हाथ में पैदा हुए थे। बहुत सारी किंवदंतियां प्रचलित हैं। कभी आप लहरतारा या आसपास के क्षेत्र में जाएंगे और गांवों में जाइएगा, ठीक है, जहां पे बुनकर या जुलाहे बहुत सारे रहते हैं, वहां पे जाके आप पूछेंगे तो आपको पता चलेगा कि निश्चित तौर पे बहुत सारी बातें हैं और बहुत तरह की बातें हैं। क्योंकि बीजक या कुछ ही ऐसे ग्रंथ हैं जहां पे कुछ प्रमाण मिलते हैं कबीर के, उनके जन्म के जो पुष्टिपूर्वक जो प्रमाण होते हैं वे नहीं मिलते हैं, इसलिए कहीं ना कहीं उनके जन्म से जुड़े बहुत सारी भ्रांतियां हैं। खैर, तो ऐसा माना जाता है कि इनका सशरीर जो अवतरण हुआ था वो तेरह सौ अंठानवे, ठीक है, कलम में डार्क कर लेता हूं, तेरह सौ अंठानवे संवत चौदह सौ पचपन में ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा को ब्रह्म मुहूर्त के समय लहरतारा तालाब के कमल पे हुआ था, ऐसा भी किंवदंती है। अमूमन यार कमल पे किसका जन्म होता है, बट ठीक है, कुछ बातें ऐसी हैं जिनको एज it is देख लेना ही सही है। वो व्यक्ति जिसने जिंदगी भर आडंबर का, भ्रांतियों का विरोध किया, उस व्यक्ति के जन्म से जुड़ी ही भ्रांति यहां पे आपके सामने है। खैर, बात की जाए उसके बाद की तो ऐसा माना जाता है कि नीरू और नीमा नाम के दो जुलाहे थे, ठीक है, पति पत्नी थे, इन्होंने इनको पाला और जिंदगी भर इनका जो पालन पोषण, जिंदगी भर से मेरा मतलब जब तक ये तरुण अवस्था में आए तब तक इनका पालन पोषण अपने बच्चे की तरह किया, ठीक है। बात की जाए उसके बाद की तो इनकी जो पत्नी थी उनका नाम लोई था। बेसिक सी जानकारी इसलिए देता चलूं कि आगे जब उनकी अल्हड़ी फक्कड़ी की बात करेंगे तो कुछ चीजें दिमाग में आएंगी तो आप समझ जाएंगे कि क्यों, ठीक है। बात की जाए उसके बाद की तो कमाल और कमाली नाम के इनके पुत्र पुत्री थे। कमाल इनके पुत्र, कई जगह कमल लिखता है तो कमल या कमाल और कमाली इनकी पुत्री थी, ठीक है। ये इनके बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी हुई। जो बात हुई वो वही है कि उनकी जीवन पे बात करने वाले स्रोत अपर्याप्त है, जिसकी बात मैंने शुरुआत में की। क्या है, शुरुआती स्रोतों में बीजक और जो आदि ग्रंथ है, आदि ग्रंथ गुरु नानक देव, मैं बताता चलूं कि आदि ग्रंथ में रैदास, गुरु नानक देव आदि का वर्णन मिलता है। गुरु नानक देव खैर ग्रंथ ही है, रैदास यानी संत रविदास और कबीर का वर्णन मिलता है, ठीक है, शामिल है। इसके अलावा भक्त भक्तमाल, अगर आपने पता हो, भक्तमाल द्वारा रचित, ठीक है, नाभाजी मोहसिन फनी और द्वारा रचित क्या कहते हैं दबिस्तान तवारीख और खजीनत उल असफिया हैं, जिसमें इनका वर्णन मिलता है। किताबों का नाम मत याद कीजिए, आप आदि ग्रंथ और बीजक का नाम याद रखिएगा, वही आपके काम आएंगे। बात की जाए उसके आगे की तो क्यों हम कवि को कबीर को याद करते हैं, यह बात बहुत जरूरी है। क्या? संत काव्यधारा के सर्वाधिक सर्जनात्मक अभिव्यक्ति। क्यों सर्जनात्मक? भक्ति काल में चलते हैं। भक्ति काल का समाज क्या था? भारत में दिल्ली सल्तनत मजबूत होती जा रही थी और कुछ दिनों बाद वहां पे मुगलिया सल्तनत शासन ग्रहण करने वाली थी। मतलब क्या कि भारत के जो केंद्रीय शासन में थे वे भारत के आदि धर्म या सनातन धर्म या जिसे हम हिंदू धर्म कहते हैं उससे जुड़े हुए नहीं थे। तो बहुत सा समाज ऐसा था जो इस बात को लेकर डरा हुआ था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कहीं हमारा जो समाज है, हमारा जो समाज है, जो हमारी संस्कृति है वो लुप्त हो जाए। तो ऐसा कई बार कहा जाता है कि जो इस्लाम का उदय भारत में हुआ और इस्लाम जो केंद्रीय सत्ता में स्थापित हुआ उसके डर के कारण भक्ति आंदोलन शुरू हुआ। ऐसा शुक्ल जी कहते हैं, जहां पे वो म्लेच्छ वाहिनी बनाम भक्ति आंदोलन की बात करते हैं। लेकिन जब आप हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की यानी आचार्य द्विवेदी की बात करते हैं तो वे कहते हैं नहीं नहीं, जो दक्षिण भारत में अलवार नयनार आंदोलन, दक्षिण भारत में अगर आपको पता हो तो शैव नयनार और वैष्णव अलवार, इनका आंदोलन बड़ा प्रबुद्ध था। उनका कहना था कि वही आंदोलन जब आगे उत्तर भारत में या जो नॉर्दर्न प्लेन है इधर साइड आता है तो वो आंदोलन भक्ति आंदोलन में तब्दील हो जाता है। मेन बात यह कि भक्ति आंदोलन चल रहा था, मतलब पहले वे लोग जो अपने धर्म को बचाने के लिए, उसके उत्थान के लिए, अपने धर्म को आगे लाने के लिए भक्ति साहित्य लिखने लगे, भक्ति साहित्य की बात करने लगे, वे लोग धीरे धीरे कहीं ना कहीं गंगा जमनी तहजीब यानी कि सूफी साहित्य की ओर भी बढ़े। लेकिन इस दौरान जो समाज था वो कहीं ना कहीं सगुण भक्ति की तरफ ज्यादा ललायित था। बात की जाए तुलसीदास की या बात की जाए सूरदास की, मीराबाई की, ठीक है, ये सभी वे लोग थे जो कहीं ना कहीं सगुण भक्ति के, अपने भगवान को सगुण रूप में मानते थे। लेकिन सगुण भक्ति के साथ एक बात यह है कि जब आप अपने भगवान को मानते हैं तो कई बार इतना ज्यादा मान लेते हैं या उनके भक्ति से जुड़े साधनों को इतना ज्यादा साध लेते हैं कि कई बार आपकी भक्ति, हर बार नहीं, कई बार आपकी भक्ति आडंबर प्रतीत होती है। कई बार हो सकता है कि आप दिल से बहुत बड़े भक्त हो, लेकिन ऐसा भी पॉसिबल है कि जो भक्ति आप कर रहे हैं वो तार्किक ना हो। इसी प्रकार के बिंदुओं को सामने लाने में सबसे बड़ा जो रोल है वो रोल है किसका? कबीरदास जी का। ठीक है, बात की जाए तो शंकराचार्य का जो अद्वैतवाद है, नाथपंथियों की जो अंत साधनात्मक रहस्य साधना या जो हठ योग है तथा सूफियों के एकेश्वरवाद और तसव्वुफ का प्रभाव भी एक साथ इन पे दिखता है, एक साथ इन पे दिखता है। इसको थोड़ा सा डिटेल में थोड़ा सा जान लेते हैं क्या क्या चीज है। अद्वैतवाद, अद्वैतवाद का मतलब है कि जहां पे जो आत्मा है जब तक उसमें ज्ञान का प्रवाह नहीं होता है तब तक वो दूर रहती है ब्रह्म से। जब उसको ज्ञान मिल जाता है तो वो ब्रह्म में विलीन बन जाती है या वो ब्रह्म बन जाती है। अहम ब्रह्मास्मि, इसी अद्वैतवाद का शंखनाद है। नाथपंथियों की बात की जाए तो मैंने आदिकाल में पढ़ाया हुआ है कि सिद्ध साहित्य, उसके बाद नाथ साहित्य, नाथ साहित्य में जब हम गोरखनाथ की बात करते हैं, मस्तेंद्रनाथ की बात करते हैं तो नाथ साहित्य सामने आता है, भाग मछंदर गोरख आया, ठीक है। तो नाथ संप्रदाय से इनके तार जुड़ते हैं कबीर के, चूंकि इसमें दो चीज की और बात कही, अंत साधनात्मक और हठ योग। अब जैसे हठ योग है, हठ योग क्या है? ह से कहते हैं सूर्य और ठ से कहते हैं चंद्रमा, मतलब सूर्य और चंद्रमा को साधना जिसमें होता है, साधना जिसमें की जाती है, उसको हठ योग कहते हैं। कई बार हम सुना होगा कि ये हठ योगी हैं। हठ योगी का मतलब बहुत ही कड़ा साधना कर रहे हैं, लेकिन ह और ठ का मतलब क्या है ये आपको जानना जरूरी है। तो हठ योग तथा सूफियों के एकेश्वरवाद, ठीक है, सूफियों के एकेश्वरवाद, हम कभी आप बताएंगे एकेश्वरवाद की बात क्या है, क्योंकि सूफी को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन इसमें तसव्वुफ को जान लीजिए। तसव्वुफ क्या है, इसमें वैसे मैंने StudyIQ IAS Hindi channel की प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं, वहां पर मैंने इसकी बात की है। जो मेन बात है वो ये कि तसव्वुफ क्या है, इश्क मजाजी से इश्क हकीकी का सफर, ठीक है, क्या है? इश्क मजाजी से इश्क हकीकी का सफर, ठीक है, इश्क मजाजी से इश्क हकीकी का सफर क्या है? तसव्वुफ है। अब आप सोच रहे होंगे ये क्या दो शब्द लिख दिए। इश्क मजाजी जब आप लौकिक प्रेम में होते हैं, किसी पुरुष या महिला के जब प्रेम में होते हैं तो उसे इश्क मजाजी कहते हैं। लेकिन जब आप उस प्रेम में इतना ज्यादा डूब जाएं कि आप साक्षात ईश्वर से मुलाकात कर लें, या साक्षात आप ईश्वर के दर्शन कर लें, या साक्षात ईश्वर में समा जाएं, तो उसको क्या कहते हैं? इश्क हकीकी। हकीकी बिल्कुल हकीकत से मिला हुआ है। और जब मैं आपको सूफी साहित्य पढ़ाऊंगा तो मैं तसव्वुफ की बात करूंगा, इश्क मजाजी, इश्क हकीकी, और साथ में अनल हक की बात होगी, जहां पे अहम ब्रह्मास्मि आता है वहीं पे अनल हक भी आता है, उसकी भी बात की जाएगी। लेकिन अभी बात कबीर की, तो इतनी सारे जो सिद्धांत थे ना, उनका प्रभाव एक साथ कबीर में दिखता है। और इसीलिए जहां पे संपूर्ण पृथ्वी, संपूर्ण समाज भक्ति की ओर जा रहा था, वहां पे एक व्यक्ति अपनी लाठी गिरा के कह रहा था कि नहीं, हमें भक्ति नहीं, हमें तार्किक भक्ति की तरफ जाना चाहिए। कबीर के भी राम हैं, पर वे सगुण राम नहीं है, वे निर्गुण राम हैं। अभी हम इसकी भी बात करेंगे कि उनके राम कैसे हैं, वहां तक कैसे कबीर पहुंचे, इन सभी बातों पे आज डिस्कशन होगा, ठीक है। बात की जाए उसके बाद की तो वैष्णव जीवन से भी प्रभावित थे। वैष्णव जीवन से प्रभावित की मैंने राम की बात की, जब राम आएंगे विष्णु आएंगे तो वैष्णव, जब शिव की बात होगी तो शैव। तो कहीं ना कहीं जो वैष्णव जीवन है उससे भी प्रभावित थे, चूंकि इनके जो गुरु थे रामानंद, वे सगुण राम की बात करते थे, ठीक है, सगुण राम की बात करते थे। लेकिन जो कबीरदास हैं उन्होंने निर्गुण राम की बात की। वो निर्गुण कैसे थे उसकी बात अभी आगे हम लोग करेंगे। बात की जाए उसके बाद की तो कबीर की वाणियों का संग्रह बीजक में मिलता है, जिसके तीन भाग हैं। रमैनी, जिसको रामायण का जो फॉर्म होगा ना, जो रामायण का जो ठेठ देशज भाषा का फॉर्म होगा उसमें रमैनी है। सबद यानी कि शब्द, साखी यानी कि साक्षी, ठीक है। अब इसमें एक एक देख लेते हैं, रमैनी और सबद क्या है। अगर आप देखें तो रमैनी और सबद क्या है, ये गेय पद है, ब्रज भाषा के निकट की इनकी भाषा है। और जो साखी में क्या है, दोहे हैं, ठीक है। और दोहे में भी क्या, पूर्वी का प्रयोग बहुत ज्यादा है, यानी जो पूर्वी भाषा है उसका प्रयोग बहुत ज्यादा है। तो साखी, सबद, रमैनी, इनका संकलन बीजक के रूप में मिलता है, ठीक है। बात फिर वही कि क्यों हम कबीर की बात कर रहे हैं, वहीं पे आते हैं, ठीक है। बात की जाए कबीर की तो इनका जो दार्शनिक आधार है वो बहुत ज्यादा निश्चित नहीं है, ठीक है। साधारणतः निरक्षर थे लेकिन बहुत से दर्शनों से प्रभावित हैं, तो क्लियर ही नहीं है कि वास्तविकता में दार्शनिक आधार क्या है, क्योंकि ये वे व्यक्ति हैं जो कर्मकांडों पे चोट भी करते हैं लेकिन फिर राम की बात भी करते हैं। ये सभी बातें कौन कर रहा है? कबीरदास कर रहा है। उसी कबीरदास को जिसको आज हम पढ़ रहे हैं, वही कबीरदास जिसने कहा कि मसी कागज छुए नहीं कलम गई नहीं हाथ, ठीक है। बात की जाए उसके बाद की तो निर्गुण निराकार व अमूर्त ब्रह्म। यहां निर्गुण का अर्थ क्या है? गुणहीन नहीं, गुणातीत। यही की मैं बात करने वाला था जो पिछले अभी स्लाइड में जो मैं बात कर रहा था कि किस प्रकार के निर्गुण की बात करते हैं। उनका जो निर्गुण है वो निराकार व अमूर्त नहीं है, उनका गुणातीत है, मतलब सभी गुणों से ऊपर है, सब गुणों से ऊपर है, मतलब इतना ऊपर है कि उसकी कल्पना नहीं कर सकते, उस प्रकार का है। देखो, जिसकी कल्पना कर लो कि ये भगवान इतने विराट होंगे, बड़े बाल होंगे, बहुत सुंदर से होंगे, वो सगुण हो गए, ठीक है, गुण है उनमें। लेकिन जो इन गुणों से ऊपर है, मतलब इतने ज्यादा उसमें गुण है कि आप उनको वर्णित ही नहीं कर सकते, गुणातीत है, वे उनके निर्गुण ब्रह्म है या उनके जो निर्गुण राम है, जिनकी बात हम करेंगे। तो कबीरदास के राम कैसे हैं? कबीरदास के राम गुणातीत राम है, ठीक है, गुणातीत है, ठीक है। बात की जाए उसके आगे की तो कबीरदास में कभी कभी निर्गुण ब्रह्म, वही मैंने बताया कि राम या हरि का नाम धारण कर लेते हैं और उनकी भक्ति भावना का आधार बन जाते हैं, किंतु सिद्धांतता वे निर्गुण के ही पक्षधर हैं। जैसे वो कहते हैं, दशरथ सुत हूं लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। दशरथ जो सुत है, तीनों लोक में इनकी बात की जाती है, लेकिन राम नाम का जो वास्तविक मर्म है किसी को नहीं पता। कई सेंस हैं इसके, इसी इसी लाइन के तीन चार अलग अलग सेंस है। एक बेसिक सा मैंने बताया जिसकी बात ही करते हैं। एक और बात है जो हमने बचपन में पढ़ा भी होगा कि कस्तूरी कुंडली मृगे, कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे बनमाही, ऐसे घटघट राम हैं दुनिया देखत नाही। मतलब कस्तूरी जो मृग होता है, हिरन होता है, उसकी नाभि में रहती है, लेकिन जब उसकी महक आती है तो वो संपूर्ण जंगल में घुसती है कि कहां मिलेगी, कहां मिलेगी। वैसे ही राम है जो आपके अंदर वास करते हैं, लेकिन कहीं मंदिरों में, कहीं मस्जिदों में, कहीं अलग अलग जगह पे हम अपने ईष्ट को खोजते हैं। ये यही कहना चाह रहे हैं क्या कि निर्गुण ब्रह्म या राम या हरि की बात करते हैं, ऐसे घटघट राम हैं, राम दशरथ सुत्ती लोक बखाना, राम नाम का मरम है जाना। तो राम की बात ये करते हैं, पर इनके राम निर्गुण हैं, और निर्गुण भी कैसे हैं? गुणातीत हैं। कैसे हैं? गुणातीत हैं, ठीक है, गुणातीत। तो ये है कबीर, अल्लाह फक्कड़ कबीर, ठीक है। सतगुरु का महत्व प्रतिपादित किया, ईश्वर से ऊंचा स्थान दिया। गुरु गोविंद दो खड़े, काकू लाग काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए, ठीक है, गोविंद दियो बुलाए, मिलाए भी है बताया भी है, दोनों ही मिलता है, पर गोविंद दियो बताया हमने पढ़ा हुआ है, इसमें मिलाए लिख दिया है, ठीक है। गुरु और गोविंद मतलब हमारे गुरु और भगवान सामने खड़े हों, किसके पांव लगे, काके लागू पाए। पहले मैं किसके पांव लगूंगा? गुरु के। बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। मुझको भगवान के बारे में किसने बताया? गुरु ने बताया। अगर गुरु मेरे जिंदगी में ना होते तो मुझे कदे कदापि ना पता चलता कि कौन भगवान है। तो पहला प्रणाम गुरु को, जिसने मुझे भगवान के बारे में सच्चा ज्ञान बताया, ठीक है।
और है सदगुरु हमसे रीझ कर कहया एक प्रसंग, बरस्या बादल प्रेम का भीज गया सबंग। सदगुरु हमसे रीझ के कहया एक प्रसंग, बस देखो सदगुरु की बात मैं कर रहा हूं, सदगुरु सच्चे गुरु की बात कर रहा हूं। तो सच्चा गुरु हमसे रीझ के हमसे ऐसा प्रसंग कहा कि जो वास्तविकता में जब मुझे ज्ञान प्राप्त हुआ उसकी बात हो रही है। बरस्या बादल प्रेम का भीज गया अंग, ठीक है, जो ज्ञान के द्वारा जो प्रेम की वर्षा हुई ना, संपूर्ण अंग उससे मेरा जो भीग गया। लेकिन कब? जब सदगुरु ने प्रेम से हमसे बात की, प्रेम से हमें ज्ञान दिया, उसकी बात ये करते हैं, ठीक है। बात की जाए और तो शास्त्रों का विरोध, संत कवि प्राय निरक्षर थे, कागज और मसी को उन्होंने कहीं नहीं छुआ था, ठीक है। लेकिन शास्त्रों के विरोध करने का जो तरीका था वो वो था जो आडंबर के तरफ जाता था उससे खींचना। जैसे लिखा हुआ है, पोथी पढ़ पढ़ जग हुआ पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। मतलब बहुत सारे लोग हो गए, ठीक है, जिन्होंने पचास वेद पढ़ लिए, पचास उपनिषद पढ़ लिए, पुराण पढ़ लिए, पोथियां पढ़ पढ़ के मर गए। लेकिन वास्तविकता में ज्ञानी कौन है? जिसने प्रेम का ज्ञान पढ़ा, जिसने प्रेम को पढ़ा और समझा, वो वास्तविक ज्ञानी है। और उसी ज्ञानी की बात कौन करते हैं? कबीरदास करते हैं, ठीक है। बात की जाए, मैं कहता आंखिन की देखी, तू कहता कागज की लेखी, मैं कहता सुरझावन हारी, तू राख्यो उर्झाई। मैं कहता हूं कि जो आंख से देखो उस पर विश्वास करो, तुम कहते हो जो कागज में लिखा है उसको विश्वास करो। मतलब पोथियों में कागज में लिखा है, आंख से तो आप खुद देखते हो कि कोई व्यक्ति दुष्ट है कैसा है। जैसे मैं आपको बताता हूं, एक मूवी है, उस मूवी का नाम है जोजो रैबिट, आप जरूर देखिएगा। उस मूवी में उस बच्चे को देखिएगा, उस बच्चे के जो पूर्वज थे, जो बड़े थे, जो एक्चुअली में जर्मन नाजी ग्रुप के साइड के थे, उन्होंने बताया कि ज्यूस होते हैं वो चमगादड़ की तरह उल्टे लगते हैं, खून चूस लेते हैं, इस तरह की बातें बताई गई। उस बच्चे के दिमाग पे ऐसा असर किया कि वो अपनी दोस्त को भी कह रहा था कि तुम चमगादड़ की तरह उलट क्यों नहीं रही हो, तुम ऐसा क्यों नहीं कर रही हो। वही बात कि जो कागज की लिखी थी उसको उसने पढ़ा हुआ था, जब उसने आंखों से देखा तब उसे सच्चाई पता चली। वही बात कि मैं कहता आंखन की देखी, तू कहता कागज की लेखी, मैं कहता सुलझावन हारी, तू राख्यो और जाई। मैं कहता हूं कि भाई चीजों को सुलझाओ, और तुमने इतना ज्यादा उलझा दिया है किताबों को, उपनिषद को, पुराणों को पढ़ के। एक बात मान लीजिए कि किताब, उपनिषद, पुराणों की बुराई नहीं कर रहे हैं, वे उससे जुड़े कुछ उन बातों की बात कर रहे हैं जो अंधविश्वास की ओर ले जाते हैं। उनके तर्क को समझिए और उनकी बात कीजिए। ये कहते हैं कुतर्कों को साइड करने की बात कौन कहते हैं? हमारे कबीर। बात की जाए उसके आगे की तो आ, माया का इन्होंने विरोध किया है। माया महाठगनी हम जानी, माया बहुत बड़ी ठग है, मैं जानता हूं। कौन कहता है? कबीर कहते हैं। और क्या कहते हैं? आत्मविश्वास की प्रबलता की बात करते हैं। क्या कहते हैं? हम घर झारा आप ना लिया मुराड़ा हाथ, अब घर जारी तासु का जो चले हमारे साथ। आत्मविश्वास है, उनको पता है कि उनको ज्ञान प्राप्त हो गया है। एक फक्कड़ व्यक्ति जो पंचमेल सदुक्कड़ी में लिख रहा है, बोल रहा है, उसको पता है कि उसको ज्ञान प्राप्त हो गया है, और वो कहता है कि हम घर जा रहा अपना लिया मुराड़ा हाथ, हमने अपना घर खुद से जलाया है, हाथ में जो आग से जलती लकड़ी है उससे खुद अपना घर जलाया है, लेकिन वो दरअसल ज्ञान है, उससे जलाया है। अब घर जारी तासुका जो चले हमारे साथ, अब मैं उसका घर जलाऊंगा। घर से मतलब क्या है? अज्ञानता का घर जलाऊंगा जो मेरे साथ चलेगा। इतना कॉन्फिडेंट है, इनको पता है कि ज्ञान का मार्ग क्या है, ज्ञान का रास्ता किधर से जाता है, ठीक है।
बात की जाए और तो आडंबरों का विरोध किया है भाई, आडंबर के खिलाफ तो हमेशा खड़े रहे। बोला उन्होंने कि कांकर पाथर जोर के मस्जिद लियो बनाए, ताचड़े मुल्ला बाग दे, क्या बहरा हुआ खुदा है। ठीक है, अब इस पे तो कितनी ही एक्सप्लेनेशन की जाए कम हो जाए। कितनी बार हम लोग ने बचपन में पढ़ा कि मस्जिद इतनी ऊंची पढ़ ली, उसके ऊपर कोई चढ़ के बहुत तेजी से माइक से चिल्ला रहा है, तो भाई भगवान को तो आप प्रेम प्रेम से बोलोगे तो वो खुद ही आपके पास आ जाएगा। क्या पता आप मान लो आप दस डेसिबल में सुना रहे हो, मान लो उसको बारह डेसिबल में सुनाई दे तो, तो सुन नहीं पा रहा होगा, और ये कौन बताएगा कितनी डेसिबल की बात हो रही है। इसलिए प्यार से बुलाओगे तो हर जगह खुदा है। ठीक। फिर भाई दूसरी बात भी कहते हैं कि पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते तो चकिया भली पीस खाए संसार। अगर पहाड़ पूजने से मुझको भगवान की मिल जाते हैं तो, तो मैं पहाड़ पूजूं, अगर सॉरी अगर मैं पत्थर पूजने से अगर मुझे भगवान मिल जाते हैं तब तो मैं पहाड़ पूजूंगा, बहुत बड़े भगवान मिल जाएंगे, सीधे स्वर्ग में चला जाऊंगा। लेकिन ये क्या है, ये आडंबर है। वास्तविकता क्या है, ताते तो चाकी भली पीस खाए संसार, उससे तो भली घर की चकिया है जिससे आज पूरी दुनिया पीसती है, गेहूं पीसती है, तमाम चीजें पीसती है और उससे खाती है और लोगों का पेट भरता है, दुनिया का काम चलता है। तो वो पत्थर काम का नहीं है जिसको आप पूजते हो। काम का पत्थर कौन है, घर की चाकी, घर की चकिया, जिसको आपको पूजना चाहिए। बात की जाए और तो उन्होंने सामाजिक असमानताओं का विरोध किया। कैसे, जो तू बाभन बमनी का जाया, ये जाया, आन बाट क्यों नहीं आया। पूछते हैं कि अगर आप बाभन या बाभनी के आ, क्या कहते हैं पुत्र हैं, ठीक है, तो क्या आपके आने का रास्ता कोई और है? क्योंकि हम सब तो एक ही तरीके से पैदा हुए हैं। अगर मैं शूद्र हूं और आप किसी और कास्ट के हैं, मतलब देखो वर्ण प्रथा पे इन्होंने चोट लगाई है, ठीक है, मुझे मुझे पता है कि जो ऑडियंस यहां देख रही है वो वर्ण व्यवस्था को तार्किक तरीके से हमेशा बात करती होगी। तो अगर पैदा होने का प्रकार एक ही है तो कोई क्यों सवर्ण कहलाता है, कोई कोई पिछड़ा कहलाता है, कोई क्यों दलित कहलाता है, उस पर इन्होंने चोट की है, ठीक है। फिर उन्होंने कहा है नारी दृष्टि की बात, नारी दृष्टि विवादों में रही है, ठीक है। अभी हम जब कभी तुलसी की बात करेंगे तो तुलसी में कहीं ना कहीं ये चीजें दिखेंगी, पर तुलसी कहीं कहीं उसको आ, क्या कहते हैं सपोर्ट भी करते रहते हैं, ठीक है। खैर, तो नारी दृष्टि की बात की नारी की झाई पड़त अंधा होत भुजंग, कबीरा तिनकी कौन गति जे नित नारी के संग। अब देखो जिस समाज की बात है, जिस समय की बात है, हो सकता है उस समय नारी सशक्तिकरण उतना चलन में ना हो, तो कबीरदास ने भी उसकी बात नहीं की। कबीरदास ने कहा कि हो सकता है व्यंग में इन्होंने कहा हो, किस सेंस में कहा ये तो कबीरदास ही बता पाएंगे, कहा है वही हम पढ़ रहे हैं। नारी की झाई पड़त अंधा होत भुजंग, नारी की जब छाया पड़ती है तो जो भुजंग होता है, सांप होता है, वो भी अंधा हो जाता है। उस आदमी के कबीरा तिनकी कौन गति, उस व्यक्ति का क्या हाल होगा जो हमेशा नारी के संग रहता है, जो हमेशा नारी के महिला के साथ रहता है। खैर कबीर के घर में उनकी माँ भी थी, उनकी पत्नी भी थी, उनकी बिटिया भी थी, पर उन्होंने ऐसा क्यों लिखा कबीरदास ज्यादा बता पाएंगे। ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति आ, किसी को जैसे खुद ये कबीर इसके बहुत बड़े उदाहरण है कि किसी वक्त के किसी अच्छे काम के लिए हमको बहुत महिमा मंडित नहीं कर देना चाहिए। कुछ इश्यूज ऐसे भी हैं, वो भी पुरुष थे, वो भी मानव थे, गलतियां उनसे भी हुई, उनकी बात यहाँ पे हमने की, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो संत काव्य धारा भक्तिकालीन साहित्यिक चेतना का प्रस्थान बिंदु है, प्रस्थान बिंदु, ठीक है। और यह धारा अपनी साहित्यिक श्रेष्ठता को लेकर चाहे समीक्षकों के विवाद पैदा करती रहे। मैं क्यों इसकी बात कर रहा हूं, वो इसलिए कि अगर आप आचार्य शुक्ल को पढ़ेंगे तो उन्होंने कबीर को बहुत लो रेट किया, कबीर को तो बात ही नहीं करते थे, मुक्तकों की बात वो करते नहीं थे। तो उन्होंने कबीर को <clears throat> चूंकि युगीन परिस्थितियों की बात करते थे और उनके लिए जो प्रबंध काव्य थे वही मुख्य थे, और कबीर ने मुक्तक लिखे हैं, तो शुक्ल जी ने बहुत कबीर को जिसे कहते हैं कि मान नहीं दिया। वो मान हजारी प्रसाद द्विवेदी देते हैं और कहते हैं कि ये नाथ संप्रदाय से जुड़े हुए हैं। चूंकि हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो हिंदी साहित्य के प्रति नजरिया था वो परंपरावादी था। उन्होंने कहा अगर परंपराओं को नहीं जोड़ेंगे तो इतिहास को कैसे बात करेंगे। तो उन्होंने कबीर की बात की, उन्होंने परंपराओं की बात की। तो कुछ समीक्षक ऐसे हैं जो कबीर को नहीं उतने अच्छा रेट करते, लेकिन बहुत से समीक्षक ऐसे हैं जैसे जो आचार्य शुक्ल के बहुत अच्छे शिष्य थे रामकुमार वर्मा जी, उन्होंने भी कहीं ना कहीं लो ही रेट किया था कबीर को। खैर, लेकिन इसकी सामाजिक क्रांतिकारिता और वंचित वर्गों की पक्षधारिता अतुलनीय है। सोचिए ना, उस समय जब भक्तिकाल चरम पे था, लोग भक्ति के पीछे ललायित थे, वहां पे एक व्यक्ति तर्कों की बात कर रहा था, आडंबरों का विरोध करने की बात कर रहा था, दलित दमित शोषित पिछड़े वर्ग की बात कर रहा था। कौन था? कबीर था, ठीक है। यही कारण है कि प्रगतिशील आलोचक इसका सही मूल्यांकन करने के लिए परंपरागत साहित्यिक कसौटियों को बदलने की मांग करते हैं, जैसे मैंने कहा हजारी प्रसाद द्विवेदी की बात, और समाजनिष्ठ प्रतिमानों के आलोक में इसके महत्व का निरूपण करते हैं, ठीक है। तो समाज के प्रति इनका क्या योगदान था, क्या अवदान था, उसके रिलेटिव इनके महत्व की बात करते हैं, ठीक है, इनके महत्व की बात करते हैं। देखिए, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है ऑफिशियल विकास करके, इसमें आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। और जब ये पीडीएफ मिल जाएगी तो आप एक काम और करिएगा कि वापस डिटेल्स में जाइएगा, StudyIQ.com में हिंदी साहित्य यानी कि हिंदी का जो वैकल्पिक विषय है hindi literature का, वो शुरू हो रहा है। 31 मई से कक्षाएं शुरू हैं। तो अगर आप UPSC की अपनी जर्नी को करना चाहते हैं सुगम और सुलभ, तो आप StudyIQ.com visit करके आप hindi literature ऑप्शन को ऑप्ट कर सकते हैं। विकास लाइव कोड का प्रयोग करना मत भूलिएगा, V I K A S L I V E, बिना किसी स्पेस के विकास लाइव कोड, ठीक है। मैं वापस से भी दिखा देता हूं आपको, ठीक है। शुरुआत में भी यहाँ पे विकास लाइव कोड का प्रयोग मैं करके दिखा देता हूं, ठीक है। और नीचे डिटेल में डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसकी डिटेल मिल जाएगी। तो आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, StudyIQ.com पे जाना है, StudyIQ.com पे जाना है और वहां पे हिंदी साहित्य ऑप्शन को चुनना है और ये विकास लाइव कोड आपके सामने आ गया। इस विकास लाइव कोड का प्रयोग करना है। और अगर आप StudyIQ platform के द्वारा इस बात को सुनिश्चित करना चाहते हैं कि आपकी तैयारी मुकम्मल हो, तो हिंदी साहित्य आपके लिए बहुत अच्छा वैकल्पिक विषय है। अंग्रेजी और हिंदी दोनों माध्यम के छात्रों के लिए ये उम्दा वैकल्पिक विषय है। तो देर न कीजिए, StudyIQ.com visit करके आप हमारे कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। और भी उसमें ऑप्शनल कोर्सेज हैं, आप जिनको चाहें उनको देख सकते हैं। बाकी StudyIQ देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.